नमस्कार दोस्तों, जम्मू कश्मीर भी अब पंजाब के रास्ते पर चल दिया है। पिछले पांच साल में यहां आतंकवाद से भी बड़ा खतरा अब ड्रग्स और नशा बन चुके हैं। जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन है, ये राज्य सीधी तौर पर केंद्र सरकार के नियंत्रण में आता है। फिर भी यहाँ ड्रग्स कैसे फैल रहा है, किसके लिए जिम्मेदार कौन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या फिर नेहरू और राहुल गांधी? दोस्तों, ये सवाल कोई भी गोदी मीडिया का चैनल नहीं पूछने वाला है, ना ही ये खबर टीवी चैनलों पर दिखाई जाएगी। लेकिन ये खुलासा हुआ है इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट में, जिसमें बताया गया है कि घाटी के सबसे बड़े नशा मुक्ति केंद्र में नौजवानों के आने की संख्या 75% तक बढ़ गई है। महाराजा हरि सिंह अस्पताल में घाटी का सबसे बड़ा नशा मुक्ति केंद्र चलता है। यहाँ मार्च 2022 से 2023 के बीच में नशे के शिकार इकतालीस हजार एक सौ दस युवा पहुंचे थे, जबकि मार्च 2021 से मार्च 2022 के बीच में 23,403 का आंकड़ा था। इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि 2022 से 2023 के बीच में हर 12 मिनट में एक मरीज, हर घंटे में 5 और रोज करीब 114 मरीज ओपीडी पहुंचे हैं। नशा करने वाले 90% युवा 17 से 30 साल की उम्र के बीच में आते हैं। दोस्तों, हालात इस कदर बदतर हो चुके हैं कि जम्मू कश्मीर के director general of police Dilbag Singh इसे मिलिटेंसी यानी कि उग्रवाद से भी बदतर बता रहे हैं। इंडियन एक्सप्रेस को दिए गए अपने इंटरव्यू में DGP ने बताया है कि जम्मू कश्मीर का समाज जिन नशीले पदार्थों के खतरे का सामना कर रहा है वो आतंकवाद से भी ज्यादा खतरनाक है। अगर इस पर ध्यान नहीं दिया गया तो काफी देर हो जाएगी। DGP घाटी में ड्रग्स की समस्या के लिए पाकिस्तान को जिम्मेदार मानते हैं। उन्होंने बताया है कि पाकिस्तानी एजेंसियां आतंकवाद की घटनाएं बढ़ने के लिए नशीले पदार्थों का इस्तेमाल कर रही हैं। इससे आतंकवाद और सोशल क्राइम का मिक्सचर हो रहा है और जो लोग शांति का रास्ता चुन रहे हैं उनको पाकिस्तान सजा दे रहा है। सीमा के पास रहने वाले कुछ लोग इस रैकेट के साथ जुड़ भी रहे हैं क्योंकि इसमें उन्हें आर्थिक फायदा नजर आता है। इसलिए बड़े पैमाने पर कश्मीर में ड्रग्स की समस्या, अ, फैल रही है और ड्रग्स सप्लाई किया जा रहा है। महिलाओं को कवर बनाकर आसानी से नशीली दवाओं की खेप यहां तक पहुंचाई जा रही है। इस ड्रग्स की सप्लाई पंजाब तक होती है और जो पैसा आता है उसका ज्यादातर हिस्सा पाकिस्तान भेज दिया जाता है। दोस्तों, जिस पंजाब को नशे का केंद्र बताया जाता है, जिसको लेकर उड़ता पंजाब जैसी फिल्में बनती हैं, DGP ने उस पंजाब की तुलना भी अब जम्मू कश्मीर से की। उन्होंने कहा है, पंजाब में भी ऐसा किया गया, वहां आतंकवाद खत्म हो चुका है, लेकिन ड्रग्स की समस्याएं पहले जैसी ही भयावह हैं। हम उसी दिशा की ओर जा रहे हैं। दोस्तों, रिपोर्ट में पुलिस रिकॉर्ड के हवाले से बताया गया है कि साल 2019 में जम्मू कश्मीर में 103 किलोग्राम हेरोइन जब्त की गई थी, जबकि 2022 में ये बढ़कर 240 किलो हो गई थी। कश्मीर में नशीले पदार्थों का सेवन करने वाले हर 4 में से 3 लोग हीरोइन का सेवन करते हैं। दोस्तों, Indian Institute of Medical Health and Neuro Science के एक सर्वे में बताया गया है कि हीरोइन का आदी हर शख्स महीने में औसतन अट्ठासी हजार आठ सौ तिहत्तर रुपए खर्च करता है, जबकि इसी रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि नशा करने वाले हर 4 युवकों में से एक युवक बेरोजगार है।
यानी कि ड्रग्स खरीदने के लिए पैसा चाहिए, जिसकी वजह से क्राइम भी बढ़ता है। ड्रग्स की लत लगने के बाद लोग न केवल अपने स्वास्थ्य का नुकसान झेलते हैं, बल्कि अपराध भी बढ़ता रहता है। ड्रग्स की समस्या आज की तारीख में पूरे देश में ही बढ़ती जा रही है। सरकार चाहे कितना भी दावा कर ले, पर ड्रग्स का सेवन बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा। अडानी बंदरगाह पर भी पकड़ी गई बड़ी बड़ी ड्रग्स की खेप से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि लाखों करोड़ के ड्रग्स हर साल भारत में आते हैं, फिर चाहे वो पंजाब की बात हो या फिर गुजरात की हो या फिर जम्मू कश्मीर की हो। हालांकि जम्मू कश्मीर डायरेक्ट केंद्र के कंट्रोल में होने के बावजूद भी यहाँ पर ड्रग्स कैसे फैल रहा है, ये सब कैसे हो रहा है? राज्य में इतना ड्रग्स फैल गया कि हर 12 मिनट पर नशे का शिकार एक शख्स नशा मुक्ति केंद्र पहुंच रहा है। ये बहुत भयानक बात है दोस्तों। सरकार दावा करती है कि हमने आतंकवाद खत्म कर दिया है, मगर यहाँ तो आतंकवाद से भी बड़ा खतरा पैदा हो गया। गृह मंत्री को इस पर जवाब देना चाहिए। मणिपुर की तरह चुप्पी नहीं साधनी चाहिए। गोदी मीडिया भी चुप है, पर उसे बोलना चाहिए। ये न सिर्फ देश के नौजवानों के लिए बल्कि पूरे देश के लिए एक बड़ा खतरा साबित हो सकता है। सरकार इस पर महीनों तक चुप्पी ना साध कर तुरंत एक्शन ले, तभी कुछ बेहतर हो सकता है। इस खबर में इतना ही। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।